Welcome to exam Sahpathi. आज के इस वीडियो में हम geography के practice सीरीज फाइव का अध्ययन करेंगे, जो कि हम टॉपिक वाइज अध्ययन कर रहे हैं इसमें। और आज के टॉपिक कौन सा है, यह है आपका मानचित्रण। इसके अलावा आपका हिस्ट्री और जो है Civics का पूरा जो है practice set कंप्लीट कराया जा चुका है, जिसकी प्लेलिस्ट जो है इस चैनल पे अवेलेबल है। आप लोग उसको देखना चाहें तो देख सकते हैं, अगर आप पहली बार इस वीडियो को देख रहे हो तो। ओके, तो आइए इसको स्टार्ट करते हैं। इस टॉपिक में जो है कम से कम दस सवालों को हमने लिया है। तो ये है पहला, जैसे कि पृथ्वी के प्राकृतिक स्वरूप। जैसे कि पृथ्वी का प्राकृतिक स्वरूप क्या है आपका, पर्वत, पठार, मैदान, नदी, महासागर, इन सबको दर्शाने वाले मानचित्र को हम क्या कहते हैं? तो ये आपका भू राजस्व मानचित्र होता है, या फिर भौतिक मानचित्र कहते हैं, या फिर राजनैतिक मानचित्र कहते हैं, या फिर आपका थीमेटिक मानचित्र कहते हैं। तो जब प्राकृतिक स्वरूप की बात होगी जिसमें पर्वत, पठार, मैदान होगा, तो ये आपका कौन सा मानचित्र होता है? ये आपका होता है भौतिक मानचित्र। ठीक है, तो ये आपका जो इसका आंसर हो गया, ये आपका कौन सा है, भौतिक मानचित्र। इसके अलावा देखिए राजनैतिक मानचित्र क्या होता है, आपको याद रहना चाहिए। भौतिक मानचित्र आपने देख लिया प्राकृतिक स्वरूप के बारे में, पर्वत, पठार, ये सब भौतिक मानचित्र के मानचित्र में थे। लेकिन अगर आपसे राजनैतिक मानचित्र पूछा जाएगा तो कौन सा होगा, जैसे कि राज्य हो गए, नगर हो गए, शहर हो गए, गांव और विश्व या फिर विभिन्न देश के राज्य और उनकी जो सीमाओं का जो निर्धारण किया जाता है, जैसे ये वाला राज्य यहाँ तक है, उसके बाद ये हो गया, इस तरह से ना, तो उसका जो राजनैतिक सीमाओं का जो निर्धारण किया जाता है वो आपका कौन सा होता है, राजनैतिक मानचित्र होता है। ठीक, अगला देखते हैं क्वेश्चन, किसी मानचित्र को समझने के लिए कौन सा आवश्यक घटक नहीं है? तो मतलब कि कोई मानचित्र को आप समझने के लिए कितने आवश्यक घटकों की जरूरत पड़ती है, तो देखिए इसमें तीन आवश्यक घटकों की जरूरत पड़ती है। इसमें आपको पूछा गया है चौथा कौन सा जो है इसके लिए आवश्यक घटक नहीं है। तो दिशाएं, जी हाँ, दिशाओं का ज्ञान आपको मानचित्र के लिए ज़रूरी है। दूरी, जी हाँ, दूरी भी आपको जानना जरूरी है, क्योंकि आपको पैमाना जो है आना चाहिए। जैसे कि अगर आप पूरे मानचित्र पे तो आप पूरा दिखा नहीं सकते कि एक किलोमीटर का आप मानचित्र बना देंगे। आप मानचित्र छोटा ही बनाते हैं, उसमें आप पैमाना निर्धारित करते हैं कि एक मिलीमीटर बराबर एक किलोमीटर, इस तरह से आप जो है पैमाना मान लेते हैं। ठीक है, तो दूरी भी जरूरी है। प्रतीक या संकेत, तो आपने मानचित्र में देखा होगा छोटे-छोटे जो है आपको प्रतीक मिल जाते हैं, जैसे कि रेलवे लाइन के लिए प्रतीक मिल जाती है, ठीक है, मिट्टी के लिए अलग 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 मिट्टियों के लिए अलग अलग प्रतीक चिन्हों का प्रयोग किया जाता है, तो ये भी जरूरी है। लेकिन आकार, ठीक है, आकार जो है आपका ये कोई ज़रूरी नहीं है, ये कोई आवश्यक घटक नहीं है। तो इसका जो सही आंसर हो गया ये कौन सा हो गया, डी हो गया। ओके, तो मानचित्र समझने के लिए तीन आवश्यक घटक होते हैं, एक तो है दिशा, दूसरा है दूरी और तीसरा है प्रतीक या फिर संकेत, ठीक है, या फिर कोई चिन्ह जो है इस तरह से। ओके, अगला देखते हैं आंसर। यहाँ पे समय जो है ये गलत लिखा है, इस यहाँ पे ये आकार होगा, ठीक है ना, ये गलत गलती से यहाँ पे समय रह गया है। अगला देखते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री, निम्नलिखित में से सही सुमेलित नहीं है। निम्नलिखित में से सही सुमेलित कौन सा नहीं है? हम क्या कहते हैं कि समान वर्षा वाले क्षेत्र को क्या कहा जाता है, तो याद रखिएगा ये आपका सही है, आइसो हाइट कहते हैं समान वर्षा वाले क्षेत्र को। ये सब मानचित्र पे दिखाए जाते हैं, ठीक है। समान वाले समान वर्षा वाले क्षेत्रों को दिखाने वाली जो रेखा होती है उसको क्या कहते हैं, आइसो हाइट। समान ऊंचाई वाले क्षेत्रों को दिखाने वाली रेखा जो आप मानचित्र पे देखते हैं उसको क्या बोलते हैं, समोच्च रेखा कहते हैं hindi में, हो सकता है आपको इंग्लिश में लिखा जाए तो इंग्लिश में इसका होता है आइसो हाइप्स, ये भी आपका सही है, ठीक है। हाइट के लिए जो आपका आइसो हाइट है ये आपके समान वर्षा वाले क्षेत्रों के लिए है, याद रखिएगा। समान चुंबकीय दाब वाले क्षेत्र को क्या कहते हैं, तो यहाँ वायुमंडलीय दाब, तो वायुमंडलीय दाब के लिए आपका हो जाता है आइसोबार, ये भी सही है आपका। समान लवणता वाले क्षेत्र को दिखाने के लिए आइसोहेलाइन होता है, ये भी सही है। समान चुंबकीय वाले क्षेत्र के लिए आइसोबाथ, ये आपका गलत है, तो इसीलिए जो है इसमें कौन सा सुमेलित नहीं है पूछा गया है, तो आपका ऑप्शन नंबर सी हो गया, ठीक है ना। तो ये समान चुंबकीय वाले क्षेत्र को आइसोबाथ नहीं कहते हैं। आइसोबाथ क्या होता है, ये समान गहराई वाला क्षेत्र होता है, ओके। समान चुंबकीय झुकाव वाले क्षेत्र को क्या कहते हैं, तो उसको बोलते हैं आइसोगोनिक या फिर समदिक्पाती, ठीक। तो समदिक्पाती या फिर आइसोगोनिक बोलते हैं। और आपका जल के अंदर जो है समान गहराई वाले जो क्षेत्र बिंदु होते हैं या फिर जो क्षेत्र हैं आपके समान गहराई, जहाँ पे समान गहराई है उन, उनको मिला के जो रेखा खींची जाएगी उसको क्या बोलते हैं, आइसोबाथ। तो ये सारे के सारे जो है आपके इंपॉर्टेंट है, यहाँ से यहाँ तक ये वाला जो है आपका सही आंसर ही था, क्योंकि आपसे पूछा था कि कौन सा सही सुमेलित नहीं है। इसके अलावा ये और ये भी आप याद रखेंगे, ठीक है ना। ये डायरेक्ट क्वेश्चन पूछ लिया जाता है कि समान वर्षा वाले क्षेत्रों को क्या कहा जाता है, तो ये आपका आइसो हाइट होता है, ठीक। तो ये सब, इसके अलावा देखिए एक और है यहाँ पे लास्ट में, आई समान हिम स्थानों को जोड़ने वाली रेखाओं को क्या कहते हैं, तो इसको बोलते हैं आइसोनिफ, ठीक है। तो आइसोनिफ कहते हैं आपके समान हिम स्थानों को जोड़ने वाली रेखाओं को, ओके। तो ये वाला मुझे लगता है कि आप लोगों को क्लियर हुआ होगा। अगला देखते हैं कि सड़क मानचित्र, वर्षा मानचित्र, यानी कि जो सड़कों के लिए स्पेशली मानचित्र आप बनाते हो या फिर वर्षा का वितरण दिखाने के लिए आप मानचित्र बनाते हो कि कहाँ पे कितनी वर्षा होती है, या फिर वन कहाँ पे कौन सा वन पाया जाता है इस तरह का, या फिर किस तरह के उद्योग किस क्षेत्र में पाए जाते हैं, इन सब के लिए, इन सब का वितरण दर्शाने वाले मानचित्र को क्या कहा जाता है, तो इन्हें भू राजस्व मानचित्र कहते हैं, भौतिक मानचित्र कहते हैं, राजनैतिक मानचित्र कहते हैं, या फिर थीमेटिक मानचित्र। तो जब स्पेशली किसी चीज़ के लिए जो है आप बनाते हैं कोई एक थीम, जैसे कि आपकी वन के लिए आपने मानचित्र बना दिया कि कहाँ पे कौन से वन पाए जाते हैं, तो इनको आप बोलते हैं क्या, इनको बोला जाता है आपका थीमेटिक मानचित्र, ठीक है। या फिर आप किस तरह की सड़कें जो है कहाँ पे कौन सी पाई जाएंगी, कहाँ से रेलवे सड़क गुजर रही है, इस तरह का मानचित्र, या फिर कहाँ पे कितनी वर्षा हो रही है, जब आप स्पेशली कोई एक मानचित्र बनाते हैं विशेष रूप से, तो वो आपका कहा जाता है आपका थीमेटिक मानचित्र, ओके। इसके अलावा देखिए आपका भू राजस्व मानचित्र क्या होता है, तो भू राजस्व मानचित्र जो होता है वो आपका होता है भूमि का बंटवारा, सिंचित क्षेत्र आप दिखाना चाहते हैं, या फिर विभिन्न प्रकार के भूमि उपयोग, मतलब किस भूमि पर किस चीज़ का उपयोग किया जा रहा है इस तरह का, या फिर कोई कार्यालय आप दिखाना चाह रहे हैं, विद्यालयों को दिखाना चाह रहे हैं, अधिवास या औद्योगिक क्षेत्रों को दिखाना चाह रहे हैं, तो वो आपका जो है कौन सा राजस्व हो जाएगा, आ, कौन सा आपका मानचित्र हो जाएगा, तो वो आपका भू राजस्व मानचित्र कहा जाएगा, ठीक है। थीमेटिक मानचित्र आपको समझ में आ गया, उसके अलावा आपका भू राजस्व मानचित्र भी समझ में आ गया। आपको पहले क्वेश्चन में भौतिक और राजनैतिक मानचित्र के बारे में भी बताया गया।
अगला देखिए, किसी दूर स्थित स्थान, वस्तु, घटना या फिर धरातल के बारे में बिना वहाँ गए सूचना प्राप्त करना क्या कहलाता है? यानी कि जब आप कहीं और बैठ के किसी दूसरी जगह का जो है, जैसे कि वहाँ के स्थल के बारे में पता करना चाहते हैं, कहाँ से आप सैटेलाइट से जो है उस पर जो है नज़र रख सकते हैं, ठीक है ना, वहाँ के बारे में जानकारी आप प्राप्त कर सकते हैं सैटेलाइट के थ्रू, या फिर जो है आप किसी दूसरे जो है माध्यम से किसी कहीं और बैठ के इसकी जानकारी प्राप्त कर रहे हैं इस वाले जगह की, तो वो आपका क्या कहलाता है? तो वो आपका कहलाएगा क्या? ये आपका सुदूर संवेदन है, या फिर भौतिक सूचना, भौगोलिक सूचना प्रणाली है, या फिर आंकिक मानचित्रण है, या फिर इनमें से कोई नहीं। तो इस तरह का जो कार्य है ये आपका होता है सुदूर संवेदन। जब आप कहीं दूर बैठ के किसी दूसरे जगह की जो है जानकारी जो है प्राप्त करते हैं तो वो आपका कहलाता है क्या? सुदूर संवेदन या फिर रिमोट सेंसिंग, ठीक है, रिमोट सेंसिंग इसको बोला जाता है। ओके, तो ये आपका रिमोट सेंसिंग हो गया। इसमें क्या होता है कि किसी दूर स्थित स्थान, वस्तु या घटना या धरातल के बारे में बिना वहाँ गए सूचना या जानकारी प्राप्त करना, ये आपका सुदूर संवेदन कहलाता है। जब आप यहाँ से जानकारी प्राप्त कर लेते हैं तो उसका जो है आप क्या कहते हैं, एनालिटिक यानी कि विश्लेषण करके जो है एक नई जानकारी का निर्माण करते हैं, जिस उस, उस नई जानकारी को क्या बोला जाता है, भौगोलिक सूचना प्रणाली। और इस भौगोलिक सूचना प्रणाली के आधार पर ही हम एक मानचित्र तैयार कह, करते हैं कंप्यूटर की सहायता से, जिसको बोला जाता है आंकिक मानचित्रण या फिर डिजिटल मैपिंग। ओके, तो ये तीनों जो है एक दूसरे से जुड़े हुए हैं, ये भी आप ध्यान रखिएगा। क्वेश्चन नंबर सिक्स में देखिए कि अगर आपको एक मानचित्र में, देखिए अभी आपको दूरी के बारे में बताया था कि आपको दूरी का ज्ञान होना चाहिए मानचित्र को जानने के लिए, तो यहाँ पे आप क्वेश्चन को ध्यान से देखिए कि एक मानचित्र एक ऐसे पैमाने का प्रयोग करता है। देखिए पैमाना इसका क्या है कि मानचित्र में जो है एक सेंटीमीटर की दूरी को ये 20 किलोमीटर के जो है बराबर मानता है, ठीक है, यानी कि धरातल पर 20 किलोमीटर की दूरी को मानचित्र पर एक सेंटीमीटर में दर्शाया गया है। तो मानचित्र पर दो स्थानों के बीच की दूरी अगर 5 सेंटीमीटर हो, ठीक है, दो स्थानों के बीच की दूरी अगर 5 सेंटीमीटर इसने दिखाया है तो वास्तविक रूप में उनके बीच की दूरी कितनी होगी? तो ये आपको पता है कि एक सेंटीमीटर में कितना दिखाया जा रहा है, 20 किलोमीटर, तो 5 सेंटीमीटर में कितना, कितना हो जाएगा, तो 20 इंटू पाँच, तो ये कितना आ जाएगा आपका 100 किलोमीटर, ठीक है ना। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो क्या हो जाएगा, वो आपका होगा आपका 100 किलोमीटर्स। ओके, तो ये आपका जो है एक सेंटीमीटर में आपने 20 दिखाया था, ठीक है, पहले आपको ये दिया गया था कि एक में 20 है, तो अगर मानचित्र पे 5 दिखाया जा रहा है तो आपका जो है वास्तविक में कितना होगा, तो वास्तविक में आपका 100 किलोमीटर होगा। ओके, ये आपका सिंपल मैथ है, अगर आप ध्यान से क्वेश्चन पढ़ेंगे तो आप आसानी से कर सकते हैं। ओके, दिक सूचक यंत्र की चुंबकीय सुई सदैव रुकती है किस दिशा में? तो कंपास होता है, आप जानते हैं दिक सूचक यंत्र को क्या बोलते हैं, कंपास बोलते हैं। तो एक इसमें जो है चुंबकीय सुई होती है तो वो हमेशा किस दिशा में रुकती है, ये वाला क्वेश्चन आप सबको पता होना चाहिए कि हमेशा जो है दिक सूचक यंत्र की जो सुई होती है ये हमेशा रुकती है किधर, उत्तर और दक्षिण दिशा में, ठीक है ना, नॉर्थ साउथ में हमेशा रुकती है। तो इसका जो सही आंसर हो गया ये आपका उत्तर दक्षिण दिशा में है।
क्वेश्चन नंबर एट में आते हैं, मानचित्र का ऊपरी सिरा सदैव किस दिशा को दर्शाता है? तो अधिकतर जो है मानचित्र जो बनाया जाता है वो आपका जो ऊपरी सिरा होता है ये वाला, ये आप क्या मानते हो, ये और ये, ये और ये जो है आपको दिशाओं का ज्ञान भी होना चाहिए मानचित्र के लिए। तो जो ऊपरी सिरा है आप उसको क्या मानते हो, नॉर्थ, निचले सिरा को साउथ, इधर आपका होता है ईस्ट, ये आपका होता है वेस्ट, ठीक है ना। तो जो आपका ऊपरी सिरा है ये सदैव किसको दर्शाता है, तो ये आपके उत्तर दिशा को दर्शाता है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर एट में आते हैं, नाइन में आते हैं, निम्नलिखित का सही मिलान कीजिए। तो अभी आपको ये चारों मानचित्र के बारे में आपको बताया जा चुका है, तो अब आपको जो है इसका सही मिलान करना है कि कौन सा जो है इसका सही मिलान होगा। पर्वत और पठार के बारे में आपको सबसे पहला ही क्वेश्चन बताया गया था, तो वो कौन सा मानचित्र था, तो पर्वत और पठार थे आपके भौतिक मानचित्र। राज्यों की सीमाएँ कौन निर्धारित कर रहा था, आपको बताया गया था राज्यों की सीमाएँ निर्धारित कर रहा था आपका राजनैतिक मानचित्र, ठीक है। वर्षा का वितरण, यानी कि अभी आपको बता रहा था कि स्पेशली जो है जब आप किसी के लिए जो है मानचित्र बनाते हो तो उसको क्या बोला जाता है, तो उसको बोला जाता है आपका थीमेटिक मानचित्र। और अगर भूमि उपयोग के क्षेत्र, किस भूमि पर किस चीज़ का उपयोग किया जा रहा है, इस तर, इस तरह की चीज़ें अगर आपको दिखानी है तो आपका भू राजस्व मानचित्र, ठीक है। तो ये आपका जो है सही मिलान है, इसको आप ध्यान रखिएगा। पर्वत और पठार आपका कौन सा हो गया, ये आपका भौतिक मानचित्र में, राज्यों की सीमाएं राजनैतिक, वर्षा का वितरण थीमेटिक और आपके भूमि उपयोग के क्षेत्र क्या थे, ये आपका भू राजस्व मानचित्र था। ओके, क्वेश्चन नंबर टेन की ओर देखते हैं। कंप्यूटर की सहायता से मानचित्र का निर्माण करना क्या कहलाता है? तो अगर आप कंप्यूटर की सहायता से मानचित्र का निर्माण कर रहे हो तो उसको क्या बोलोगे, सुदूर संवेदन, भौगोलिक सूचना प्रणाली, आंकिक मानचित्रण या फिर डिजिटल मैपिंग। तो इसको अभी जो है जब आपको सुदूर संवेदन के बारे में बताया था तो उसी समय इसको बताया था। इसको जो है जब कंप्यूटर से आप जो है मानचित्र का निर्माण करते हो तो वो होता है आपका आंकिक मानचित्रण या फिर डिजिटल मैपिंग। और डिजिटल जो कंप्यूटर की सहायता से मानचित्रों का निर्माण किया जाता है उसमें किसकी जो है ज़रूरत पड़ती है, तो किसकी सहायता से, ये आपकी भौगोलिक सूचना प्रणाली जीआईएस जो है इसकी सूचना की, इसकी जो है इसकी सहायता से आप कंप्यूटर पे क्या करते हो, आंकिक मानचित्रण को तैयार करते हो या फिर डिजिटल मैपिंग, ठीक है ना। इसी को कहते हैं डिजिटल मैपिंग की कंप्यूटर की सहायता से मानचित्र को तैयार करना। सबसे पहले आप सुदूर संवेदन से जानकारी लेते हो, उसके बाद उसका विश्लेषण करके नई जानकारी उसको क्रिएट करते हो और इस नई जानकारी के आधार पर ही क्या बनता है, आपका आंकिक मानचित्रण किया जाता है। ओके, तो कंप्यूटर की सहायता से मानचित्र का निर्माण करना, करना कहलाता है आपका आंकिक मानचित्रण या फिर डिजिटल मैपिंग। ओके, तो ये जो है हमारे जो है मानचित्रण टॉपिक के महत्वपूर्ण दस क्वेश्चन थे। आप लोग इसको ध्यान से देखे होंगे तो आप क्या करेंगे, अपने दोस्तों तक इसको ज़रूर शेयर कर दीजिएगा, ठीक है। अगर आप वीडियो को पसंद कर चुके होंगे तो आप लाइक कर चुके हो तो मत करिएगा, नहीं किया होगा तो आप लाइक कर देंगे। इसके अलावा आप Instagram, Telegram और Facebook पर exam Sahpathi को follow कर सकते हैं। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।